किसान भाइयों, agriculture knowledge Godara चैनल को सब्सक्राइब करके पास में घंटी के निशान को ज़रूर दबाएं ताकि खेतीबाड़ी की हर प्रकार की जानकारी आपको मिलती रहे।
नमस्कार दोस्तों और प्यारे किसान भाइयों, मैं M L Godara agriculture knowledge channel पर आपका स्वागत है। किसान साथियों, काफ़ी किसान भाइयों का कमेंट आ रहे हैं और वो जीरे की खेती में पूछ रहे हैं कि हम कौन कौन सा खाद दे, वो कौन सा फर्टिलाइज़र दे, कब दे, कितनी मात्रा में देना है, वो जीरे की फसल में कितनी सिंचाई करनी है, वो मेन बात की कितनी सिंचाई होने के बाद हमें खाद फर्टिलाइज़र है जो देना है। क्योंकि हम समय पर अगर खाद फर्टिलाइज़र व दवा का यूज़ नहीं किया तो आपको फ़ायदा नहीं होगा, इसलिए समय पर सही मात्रा में खाद यूज़ करें। किसान भाइयों, जीरे की एक ऐसी फसल है जो बाकी फसलों से काफ़ी हल्की व कमज़ोर है, इसलिए इस फसल में बीमारियां व कीट का प्रकोप जो है जल्दी हो जाता है, इसलिए ध्यान रखना बहुत ही ज़रूरी होता है। जीरे की फसल का जो तना बहुत ही कमज़ोर होता है, इसलिए ज़्यादा पानी ना दे। इसमें सिर्फ शुरू से लेकर लास्ट तक चार पानी ही देना, मतलब आपको चार सिंचाई ही करनी है, नहीं तो ज़्यादा पानी देने से क्या होगा, झुलसा रोग होने की जो है संभावना रहती है। किसान भाइयों, जीरे में समय समय पर होने वाले रोग जैसे चरमा, झुलसा रोग, ब्लाइट रोग व उकटा रोग लगने की ज़्यादा संभावना होती है और ख़ासकर पाले से फसल जो ख़राब होने की संभावना होती है, इसलिए आप ज़्यादा सिंचाई ना करें। पाले से बचाने के लिए एक देसी उपाय है, रात के समय उत्तर पश्चिम में आप खेत की मेड़ होती है उस पर घास फूस को इकट्ठा करके आप जलाकर धुआं करें तो पाला पड़ने की संभावना जो कम होती है। किसान भाइयों, जीरे की फसल में होने वाले प्रमुख व रोग व बीमारियों की सारी जानकारी व उन रोगों की रोकथाम की वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाई हुई है, वो वीडियो आप ज़रूर देखें ताकि आपको कोई समस्या ना हो। काफ़ी नॉलेज वाली वीडियो है तो उस वीडियो का लिंक है जो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो किसान भाइयों, खास बात कि हम इस फसल में खाद फर्टिलाइज़र कब दे, तो दोस्तों जीरे जो बुआई या छिड़काव के बाद आपको दो सिंचाई जो है भरपूर रूप से कर देनी है। उसके बाद लगभग 35 से 40 दिन बाद आप जीरे की फसल से खरपतवार ज़रूर हटाते होंगे, या फिर किसी भी प्रकार से हाथों से या किसी औजार से मदद से उस खरपतवार को आप जो है ख़त्म कर दे या फिर उखाड़ के बाहर फेंक दे। फिर आपको क्या करना है, तीसरी सिंचाई करने से पहले आपको ज़रूरी है यूरिया, सल्फर व zink plus. Zink plus का मैं आपको लास्ट में बताता हूँ कि ये क्या चीज़ है, इसमें क्या क्या होता है, वो इसका जो कितना वो कैसे यूज़ करना है। सबसे पहले हम आपको यूरिया लेना है। यूरिया लगभग दो एकड़ अथवा या एक बीघे में पचास के जी यूरिया चाहिए। वो यूरिया के साथ में मिक्स करना है सल्फर व zink plus. अब आपको यूरिया के साथ में लगभग पचास के जी में आपको दस से बारह के जी सल्फर मिक्स करना है। ये जो आप सल्फर देख रहे हैं, ये सल्फर फाइव डायमंड नाम से है जो सुमिल कंपनी का है। इसमें दोस्तों सल्फर एटी फाइव परसेंट जो डीपी में आता है। यह संपर्क फफूंदी नाशक है। इसको डालने का फ़ायदा यह है कि यह सल्फ़र जब आप सिंचाई करते हैं तो ज़मीन में चला जाता है और यह ज़मीन में वो जीरे के पौधों के आसपास गर्मी पैदा करता है, क्योंकि पौधे के जड़ों के पास गर्मी होगी तो जीरे में झुलसा चरमा व पाले पड़ने की काफ़ी हद तक राहत मिलती है। और दूसरी चीज़ सल्फ़र ज़रूर डाले वह लास्ट में। और तीसरी चीज़ है वो है zink plus, जो ओमकार नाम से आता है। यह ऐसा, ये आप सेम हर जगह तो अवेलेबल नहीं होगा लगभग, पर कोई और कंपनी का ले सकते हैं। पर मैं जो आपको बताता हूँ कि इसके अंदर क्या-क्या तत्व व क्वांटिटी होती है वो आप ज़रूर देखें। तो दोस्तों यह मिक्स माइक्रोन्यूट्रिएंट फर्टिलाइज़र है। यह आपको यूरिया व सल्फ़र के साथ में 10 से 12 केजी डालना है। इसको डालने के बाद सिंचाई करें। सिंचाई करने के बाद किसान भाइयों इसका रिजल्ट जल्दी आपको देखने को मिलता है। 10 से 15 दिन बाद जीरे की फसल तेज़ी से ग्रोथ करने लगती है, वह जल्दी से विकास करके फूल आना शुरू हो जाते हैं। और मेन बात, आप इस मिक्स माइक्रोन्यूट्रिएंट फर्टिलाइज़र को ख़रीदे तो आप उसमें देखें कि सूक्ष्म पोषक तत्व के रूप में लोह जो 2.0% होता है और मैग्नीज है वो 0.5% होता है और जिंक इसमें ज़्यादा मात्रा में होता है, ये होता है 5.0% और कॉपर होता है 0.2%, वो बोरोन इसमें 0.5% आता है। आप कोई भी कंपनी का ख़रीदो तो इसमें यह सूक्ष्म पोषक तत्व होना चाहिए। ये छोटे-छोटे दानेदार वो पाउडर के रूप में पीले कलर का आता है। इसका आप फसल में ज़रूर उपयोग करें, आपको काफ़ी हद तक पैदावार व पौधे की ग्रोथ में फ़ायदा दिखाई देगा। और तीसरी सिंचाई के बाद में आपको पहला स्प्रे में क्या वो कैसे करना है वो जल्दी वीडियो लाऊंगा, तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करके रखें। किसान भाई ये आप देख सकते हो हमने तीनों चीज़ों को जो है मिक्स कर रहे हैं, जिसमें सल्फ़र, यूरिया और माइक्रो फर्टिलाइज़र है। ये दानेदार फॉर्म में आता है, जैसे आप पीले कलर का होता है वो माइक्रो फर्टिलाइज़र है। मैं आपको बता रहा हूँ कि माइक्रो फर्टिलाइज़र किस तरह से दिखाई देता है, बैग में आपको बताने की कोशिश करता हूँ। ये है सल्फ़र दोस्तों, सल्फ़र तो आपको पता ही होगा, जो पीले कलर में आता है एकदम बारीकी पाउडर में, ये है जो माइक्रो फर्टिलाइज़र, जो दानेदार फॉर्म और पाउडर फॉर्म मिक्स में आता है। तो दोस्तों इन तीनों को अच्छे तरीके से आप मिक्स कर ले, ये है माइक्रो फर्टिलाइज़र, और बाद में आप इसका छिड़काव करके पानी देने का शुरुआत कर सकते हैं।
दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। वीडियो की जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और बाकी किसान भाइयों तक शेयर करना ना भूलें। जय जवान जय किसान। धन्यवाद दोस्तों।